लोगों के चारों तरफ से ताने ही ताने, हर तरफ से सिर्फ लोग एक ही चीज़ बोल रहे थे कि she is a failure. उस पर्टिकुलर टाइम पे शायद बहुत हारा हुआ फील हुआ, सबसे ज़्यादा हारा हुआ फील हुआ। माँ इस बार तू ठीक हो जा बस, आई प्रॉमिस यू कि NEET का एग्ज़ाम चाहे कितना भी डिफिकल्ट होगा ना, मैं आपको क्रैक करके दूंगी। इस बार भी नहीं हुआ तो क्या करूँगी, शायद घर वाले। कभी कभी ज़िंदगी में सारे एफर्ट्स करने के बाद जब तुमने सब अपना बेस्ट दे दिया हो, फिर भी कभी कभी ऐसा लगा कि हार कर मेरे साथ ही ऐसा क्यों? कभी तुम्हारे साथ ऐसा हुआ है कि तुम एक रास्ते पे खड़े हो जहाँ तुमको पता नहीं है कि आगे तुमको तुम्हारी मंजिल मिलेगी कि नहीं? बहुत सारे बच्चे मेरी तरह आज उस जगह पे खड़े हैं जहाँ पे उनको पता नहीं है कि दी graduation ज्वाइन कर लूँ या सिर्फ ड्रॉप लेके दोबारा तैयार करूँ। ऐसी ही कुछ मेरी स्टोरी है। हेलो, मेरा नाम Kajal है, मैं थर्ड ईयर MBBS की स्टूडेंट हूँ, जिसकी जर्नी शुरू होती है टेंथ के रिजल्ट के बाद, जब आप लेके आते हैं 94.4% और आपको आपके आसपास के सोसाइटी के सबको ही एक्सपेक्टेशन होती है कि ये लड़की तो चाहे NEET का एग्जाम दे या जेई का एग्जाम दे, फर्स्ट अटेम्प्ट में क्रैक कर लेगी। फिर मूव टू ट्वेल्थ का एग्जामिनेशन, जहाँ भी आप फिर से 90% स्कोर करते हैं और कहीं ना कहीं खुद को भी और आपके आसपास के सोसाइटी को भी विश्वास होता है कि इस, इसका एग्जाम फर्स्ट अटेम्प्ट में निकल जाएगा। लेकिन ऐसा होता है ना कि जब किस्मत को कुछ और मंजूर हो, डेस्टिनी को कुछ और मंजूर हो, यूनिवर्स को कुछ और मंजूर हो, तब शायद आपका प्लान किया हुआ कुछ भी नहीं चलता। आपने अगर सोच के रखा है कि ये मेरा एक्स लोकेशन है और मुझे वाई तक जाना है और बीच में ये मेरा रोड मैप है, तो ट्रस्ट मी कि वो रोड मैप से आप उस लोकेशन पर कभी नहीं पहुंच पाएंगे, क्योंकि वो जो प्लान है वो हमारा प्लान है और यूनिवर्स ने हमारे लिए कुछ और प्लान करके रखा होता है। तो जब आप ड्रॉप ले, लेते हो और आप ऑफलाइन कोचिंग करने जाते हो भोपाल, आपको एक साल के बाद पूरी प्रेपरेशन, पूरी शिद्दत, पूरी जी जान लगा के प्रेपरेशन करने के बाद आप एग्जाम हॉल में जाते हो और वहाँ नर्वसनेस के कारण आपसे एक ऐसी गलती होती है जिसने कॉस्ट किया आपका पूरा का पूरा साल, जिसने कॉस्ट किया आपका पूरा का पूरा कॉन्फिडेंस, आपको डुबा दिया उस रास्ते में है जहाँ self doubt, anxiety, stress, anger, गुस्सा, फ्रस्ट्रेशन और सबसे ज़्यादा जो गया वो खुद पे विश्वास, पेरेंट्स का विश्वास और सबसे ज़्यादा सोसाइटी के ताने। जब मैंने एग्जाम हॉल में OMR sheet देखा, I was excited कि अगर हम एक क्वेश्चन छोड़ भी देते हैं पेपर में, then also I will be able to make a road, make a way to AIIMS. But होता है ना कि अगर आपको मंजूर है लेकिन ऊपर वाले को मंजूर नहीं है, तो ट्रस्ट मी वो आपको नहीं मिलेगा, किसी भी हाल में नहीं मिलेगा। यही हुआ कि एक क्वेश्चन OMR में जी सेल डिवीजन से रिलेटेड था, वो मैंने OMR में तो छोड़ दिया, लेकिन गलती से by mistake I have done it on my OMR sheet. और मेरा सीक्वेंस OMR भरने का ऐसा था कि I will fill the complete set in a one go, और ये गलती आपको क्वेश्चन नंबर 2 से लेके 60 तक आपने पूरे के पूरे क्वेश्चंस गलत किए। मैं उन स्टूडेंट्स में से रही जो एग्जाम हॉल में टूट कर रो चुका था एग्जाम हॉल में, क्योंकि उसको पता था कि यार पूरे साल की मेहनत आज बर्बाद हो जाएगी, ये 3 घंटा डिसाइड कर देगा कि Kajal ने कोई मेहनत नहीं की है। It was very आसान होगा सबके लिए ये बताना, सबके लिए ये समझ पाना कि या मैं शायद किसी भी चीज़ से बिगड़ गई होंगी, लेकिन I don't deserve a medical college. और यही हुआ, उसके आगे के सारे क्वेश्चंस सिर्फ मेरे नर्वसनेस के कारण गलत हो गए। और आप जब वापस आते हो, चेक करते हो, कहीं ना कहीं आपको पता होता है पहले से ही कि आपका सिलेक्शन नहीं होगा। ट्रस्ट मी, मैं उन बच्चों में से रही जिनको जो आकर हॉस्टल रूम में शावर के नीचे बैठकर सिर्फ रो रहे हैं, सिर्फ टेंशन, सिर्फ स्ट्रेस, सिर्फ एंजाइटी। बोलते हैं ना कि एक छोटे एज में लगा हुआ चोट आपको बहुत तकलीफ देता है, वो चोट जो सेल्फ डाउट पे ले जाए, वो चोट जो एंजाइटी, डिप्रेशन हर उस फेस को आपको दिखा दे और एक ही दिन में जो काजल एक ब्राइट स्टूडेंट से लेके कुछ भी करती है से लेकर वो स्टूडेंट बन सकती है जो शायद लाइफ में कभी नहीं कुछ कर पाएगी, जो शायद कुछ अचीव नहीं कर पाएगी, जो शायद लड़कों के चक्कर में बिगड़ गई, जो शायद सोशल मीडिया के चक्कर में उसने लाइफ में कुछ अचीव नहीं किया। बहुत आसान हुआ लोगों के लिए ताने लगा देना और ट्रस्ट मी मैं उन स्टूडेंट में रही जो भी बच्चे एक बार को बोलते हैं ना कि दी सुसाइड अटेम्प्ट करने का मन हो रहा है, दी सुसाइडल जैसे थॉट आ रहे हैं, trust me I went through all of this. ऐसा लग रहा था कि किसी को बताने से बेटर है कि ज़िंदगी ख़त्म कर दो। ऐसा लग रहा था कि कोई मतलब नहीं है जीने का, क्योंकि आप तो ट्वेल्थ के बाद एक ऐसे इंसान बन गए हो जिसके चेहरे पर सिर्फ विक्टिम का, सिर्फ एक फेलियर का टैग लग के हमेशा के लिए रह जाएगा। रिजल्ट आया और वही हुआ, वही सुना जो एक्सपेक्ट किया था। लोगों के चारों तरफ से ताने ही ताने, हर तरफ से सिर्फ लोग एक ही चीज़ बोल रहे थे कि शी इज़ अ failure. दोस्तों ने भी ये चीज़ बोला कि क्या फ़र्क पड़ गया 90% ट्वेल्थ बोर्ड में लाके, जब 60% वाले खुश होके बीएससी और बीटेक कर रहे हैं, अपनी कॉलेज लाइफ जी रहे हैं, क्या फ़र्क पड़ गया कि तूने क्या उखाड़ा ऐसा, आज भी तू ट्वेल्थ के स्टूडेंट ही रह के रह गई। तब उस पर्टिकुलर टाइम पे मैंने बिना सोचे आई जॉइन graduation, क्योंकि ना इतनी करेज थी कि दोबारा ड्रॉप लेकर अगर फेल हो जाऊं तो फिर वो तकलीफ झेल सकूं, और ना इतनी एफिशिएंसी थी। दोनों ही केस में मैंने तुरंत graduation ज्वाइन किया। शायद पेरेंट्स ने कन्विंस भी किया कि बेटा एक ड्रॉप तू और डिजर्व करती है, you was a good student, जो हुआ इट्स ओके, बट एक ड्रॉप ले ले। सबने कन्विंस किया जो मेरे अपने थे, लेकिन शायद मेरा खुद का मन मंजूर नहीं था। बैक टू छः महीने, छः महीने बीतते हैं कॉलेज लाइफ में, सब था, शायद एक कॉलेज लाइफ भी थी, पता भी था कि graduation करके भी कुछ ना कुछ मंजिल आगे मिल ही जाएगी, लेकिन दिक्कत फिर तब आया जब दोस्त से बात हुई और पता चला कि क्या तेरे अंदर सेटिस्फैक्शन है, क्योंकि सबसे बड़ी चीज़ जो मिसिंग थी वो तो सेटिस्फैक्शन था कि शायद मैं graduation, एमबीए वगैरह वगैरह करके सब मिल जाएगा मुझे, शायद सब हो हासिल हो जाएगा, लेकिन जो डॉक्टर का टैग, जो शायद हर बच्चे ने जो डॉक्टर बनना चाहता है ना, बचपन से वही सपना देखा होता है, वो तो कहीं ना कहीं बिखर के रह जाएगा। अल्टीमेटली अब जंग फिर से दोबारा शुरू हुई जब आपको डिसाइड करना था कि यार graduation छोड़ेंगे और अगर फिर भी NEET का एग्ज़ाम नहीं निकला तो कहाँ के रहेंगे। एंड वो पर्टिकुलर टाइम लाइफ ने एक दोबारा एक ऐसा डिलेमा दिया, जब हम इतने छोटे होते हैं और लाइफ हमको जब ऐसे डिलेमा में देता है ना, तब मन में बहुत सारे थॉट्स होते हैं, लेकिन फाइनली एक बार सोचा कि एक कोशिश तो अपने सपनों के लिए ज़रूर करके देखेंगे। और उस बार मैंने छः महीने सात महीने के बाद graduation करने के बाद आई क्विट graduation, because दोनों चीज़ें हैंडल कर पाना बहुत मुश्किल हो रहा था। और फिर जब मैंने प्रेपरेशन की तीन चार महीने, उसके बाद भी नहीं मिला, और नहीं मिलना तो बहुत दूर की बात थी। I just missed my seat by 18 और 20 मार्क्स। सिर्फ 20 नंबर से कॉलेज का छूटना और दोबारा उस रास्ते पर आके खड़े होना जहाँ पे आपके सारे दोस्तों के दो साल के graduation ख़त्म हो गए, जहाँ आप सिर्फ एक ट्वेल्थ फेल स्टूडेंट हो और शायद आज भी भरोसा नहीं है कि यार अगर मैंने ड्रॉप लिया, अगर मैंने कॉलेज छोड़ा तो I have done something well in my life. ऐसा कुछ भी नहीं किया आपने।
अब फाइनली तब वहाँ पे सबसे बड़ा रोल दोबारा आता है पेरेंट्स का। उन्होंने समझाया, पापा, बड़े पापा, मम्मी सबने ही समझाया कि एक बार कोई बात नहीं, जब आप अपने graduation का एग्ज़ाम छोड़ दिया है तो let's take a chance again, इस साल पूरी मेहनत करके देखो, अगर आपको एमबीबीएस की सीट नहीं मिलती है डोंट वरी, आप बीडीएस, वेट कोई और चीज़ें ले लेना। पर बिहाइंड द सीन जो मेरे पापा ने या मेरी मम्मी ने सेक्रीफाइस किया, पर हर एक लड़की जो इस फेज से गुजरती है, जिसने ड्रॉप लिया है, वो लाइफ का सबसे डिफिकल्ट फेज पता है क्या हो जाता है कि आपके पेरेंट्स, आपके मम्मी पापा तो आपका सपोर्ट कर रहे होते हैं, पर उनके पीछे जो लोग होते हैं ना, वो कहीं ना कहीं हर टाइम उनकी आवाज़ उनके मन में गूंज रही होती है कि लड़की है यार, इस साल भी नहीं हुआ तो क्या होगा, अभी इस अभी तक बीएससी किया होता तो ख़त्म भी हो चुका होता, अभी अगर एमबीबीएस शुरू करेगी तो ख़त्म कब तक करेगी और शादी कब तक करेगी, करियर के लिए, सोसाइटी के लिए एक कलंक बन के रह जाएगी। बहुत आसान होता है और कहीं ना कहीं आपके पेरेंट्स को भी हर टाइम यही डर रहता है। ट्रस्ट मी, हर पेरेंट्स की तरफ से, मतलब मेरे को पता है कि आपके पेरेंट्स को शायद इतना फ़र्क नहीं पड़ता कि मेरा बेटा या मेरी बेटी नीट या जेई का एग्ज़ाम निकालेगी तभी वो मेरे लिए प्राउड का मोमेंट है या तभी उसने जीवन में कुछ उखाड़ा है। वो सिर्फ ये चाहते हैं ना कि मेरा बेटा या मेरी बेटी करियर, एकेडमिक्स, एजुकेशन, फाइनेंस में कुछ ऐसा अच्छा करे ना कि जो सोसाइटी हर वक्त उसको ताने मारने के लिए खड़ी है ना, वो उसको कुछ नहीं बोल सके, वो कभी उसके ऊपर इस तरह के ताने नहीं मार सके जो मैंने फेस किया। अल्टीमेटली मुझे अभी भी एक नोट याद है जो मेरे बड़े पापा ने मुझे लास्ट टाइम बोला था, ये कि जब तक तेरा मन नहीं हो, जब तक तू एमबीबीएस करना चाहती है ना बेटा, तू तब तक कर, जिस दिन तू थक जाए उस दिन बस तू गिव अप कर देना और उस दिन कोई और कोर्स, कोई और कोर्स तू ज्वाइन कर लेना। यही हुआ। पर एक्चुअल स्टोरी तब स्टार्ट होती है जब आप थर्ड ड्रॉप लेते हो, आप स्टार्ट करते हो कि चलो अब हम पढ़ेंगे, अब दिवाली ख़त्म होगा। But the times come when actually Chhath के ही दिन रात में ग्यारह बजे फॉर द फर्स्ट टाइम मेरे बड़े पापा ने मुझसे बात किया और ये चीज़ समझाया कि I am always there with you, तू बेटी है मेरी, तू जब तक पढ़ेगी पढ़, लेकिन एटलीस्ट एट लास्ट उसी के तीन घंटे बाद जब ये पता चलता है कि माई बड़े पापा is no more in the world. I know कि आज अगर मैं यहाँ खड़ी हूँ या आज अगर मैं मेडिकल कॉलेज की फील्ड में हूँ तो it's just a blessing of my बड़े पापा, माई पेरेंट्स। ट्रस्ट मी बच्चों कि जब दुनिया में तुम्हारे साथ कोई खड़ा हो या नहीं हो, they will always stand by you. आज वो हम सबको एक टाइम होता है ना जब वो हम सबको बहुत डांट रहे होते हैं, ताने मार रहे होते हैं, शायद दुनिया की हर अच्छी बुरी चीज़ वही हमको आके बोल देते हैं और हम सोच रहे होते हैं कि यार हम तुम्हारा ही साथ तो उम्मीद कर रहे होते हैं, लेकिन उनका सिर्फ एक कारण होता है ना बेटा कि आज मैं तुझे डांट दूँ, मैं तुझे सुना दूँ, लेकिन कोई और मेरी बेटी या मेरे बेटे को आंख उठाकर भी नहीं देख सके। इसी उसके साथ जब बड़े पापा ख़त्म हुए, पूरा दिसंबर उनके रिचुअल्स में निकल गया और अल्टीमेटली मन में एक कॉन्फिडेंस भी था कि यार मेरे को बड़े पापा ने बोला है and I have to do it. पर फिर क्या होता है, आपने जनवरी से प्रेपरेशन स्टार्ट करी, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल निकलता है, बट कोविड दोबारा अपने पीक पर आता है, कोविड दोबारा एक बार एंट्री लेता है और इस टाइम कोविड ने जिसको सबसे ज़्यादा इफेक्ट किया वो थी मेरी मम्मी।
एंड बिसाइड्स उनके कोविड इफेक्ट का, उनके साथ सबसे बड़ा ट्रेजेडी ये था कि वो ऑलरेडी एक लंग डिसीज़ की पेशेंट थी। She is a patient of asthma. और ऐसा हुआ कि जो कोविड आठ से दस दिन के बाद रिकवरी फेज पे जाना चाहिए, वो कोविड चौदह दिन के बाद भी मम्मी में बढ़ रहा था। और ऐसा हुआ कि जब सिटी स्कैन के रिपोर्ट्स आए तो देखा गया कि फाइव लोब्स ऑफ लंग्स में से उनके फोर लोब इफेक्टेड थे। और डॉक्टर्स ने ये बोला कि अगर दो दिन में ये ठीक नहीं होती हैं तो हमको इनको जबलपुर भेजना पड़ेगा and you are not allowed to go with them. मैं सिर्फ अपनी मम्मी के साथ अकेले थी क्योंकि पापा को ऑफिस जाने के चक्कर में उनको बाहर रहना पड़ रहा था। उस पर्टिकुलर टाइम पे शायद बहुत हारा हुआ फील हुआ, सबसे ज़्यादा हारा हुआ फील हुआ, क्योंकि NEET का एग्ज़ाम तो निकलता या नहीं निकलता, लेकिन मम्मी को बचाना वाज द फर्स्ट प्रायोरिटी। कोशिश की भगवान के सामने जितना भी था, जो भी था, जाके भगवान के सामने बोल दिया कि मुझसे मेरा सब ले लो, लेकिन प्लीज़ मेरी माँ को दे दो, प्लीज़ मेरी मम्मी को बचा लो। और फिर अल्टीमेटली थोड़ा थोड़ा करके धीरे धीरे दो दिन तीन दिन के बाद मम्मी की रिकवरी फाइनली स्टार्ट हो गई। उस टाइम पे मुझे सबसे पहले इंट्रोडक्शन मिला लॉ ऑफ अट्रैक्शन का, जहाँ मुझे स्क्रिप्टिंग टेक्निक की पता चली और मैंने बस किया, बस भगवान पे विश्वास रख के किया कि मैं रोज़ लिखूंगी, मैं बहुत मन से लिखूंगी, पूरी शिद्दत से लिखूंगी, बस मेरी मम्मी को ठीक कर दो। अल्टीमेटली ऐसा ही हुआ कि कुछ दिनों बाद मेरी मम्मी रिकवर होने लगी एंड पता नहीं कहाँ से, लेकिन जब मम्मी ठीक नहीं थी तो उनको बस मैंने एक स्टेटमेंट बोला कि माँ इस बार तू ठीक हो जा, बस आई प्रॉमिस यू कि NEET का एग्जाम चाहे कितना भी डिफिकल्ट होगा ना, मैं आपको क्रैक करके दूंगी, बस तुम ठीक हो जाओ मम्मी। एंड ऐसा ही हुआ, पता है फिफ्टीन जून तक मम्मी रिकवर हुई। उस पर्टिकुलर टाइम पे मेरा अगस्त इलेवन अगस्त को मेरा एग्जाम होने वाला था, लेकिन बाय गॉड ग्रेस वो एग्ज़ाम एक महीने शिफ्ट हो गया और अल्टीमेटली मेरे पास बचे सिर्फ ढाई महीने प्रिपेयर करने के लिए। उस ढाई महीने में अपना बेस्ट करने के बाद भी जब एग्ज़ाम के एक हफ्ते पहले आपका मॉक का स्कोर आ रहा हो फोर ट्वेंटी और आप जनरल कैटेगरी के होके सोच भी नहीं सकते, तब भी लाइफ में एक बार दोबारा लगा कि यार फिर वही चीज़, इस बार भी नहीं हुआ तो क्या करूँगी, शायद घर वाले लोग बी डी एस डेंटल कुछ और करवा देंगे। लेकिन फिर दो ही ऑप्शंस बचे थे कि यार जितना टाइम बचा है कर लेते हैं, या तो जितना वो है ना छोड़ देते हैं। अल्टीमेटली एक ही चीज़ चूज़ किया कि चल अगले सात दिन तक जितना हिम्मत है, जितना अगले सत्तर दिन में पढ़ा है, एक बार दोबारा पढ़ के देखते हैं। एंड बाय गॉड ग्रेस उस साल ऐसा हुआ कि फर्स्ट राउंड का कट ऑफ एक्चुअल मेरे मार्क्स से छः से सात मार्क्स कम हो गया ultimately, and I got the college I wanted, I got the college my papa wanted in the very first round. मैं सबसे ज़्यादा जो मुझे लाइफ में उस पर्टिकुलर failure ने जब मुझे भोपाल के हॉस्टल रूम में अकेले बंद रह के सीखना पड़ा ना, जितना उसने सिखाया ना, ट्रस्ट मी उतना किसी ने नहीं सिखाया। रूम में खुद को लॉक करके शावर के नीचे रोते रहना, सेल्फ डाउट के उस भंवर में जाके फंसना कि यार बेस्ट तो किया था, एफर्ट्स तो दिए थे, फिर भी क्यों नहीं हो पाया, क्या मेरी किस्मत ख़राब थी। दोस्तों को खासकर जब दोस्तों का सिलेक्शन होते हुए देख लो या आपके जो अपने कॉलेज लाइफ के और स्कूल लाइफ के दोस्त हैं उनको आगे बढ़ते हुए देखो तो कैसा लगता है, क्या फील होता है उस पर्टिकुलर टाइम पे कि जैसे सच में तू सबसे बड़ा failure है। ऐसा फील होता है कि क्या मतलब हुआ, आज तक मैंने इतना अच्छा स्कोर किया। अगर बात जब करियर की आई, बात जब कुछ अच्छा करने की आई तो तू फेल हो गया। लिटरली वो जो पर्टिकुलर टाइम था, वो जो एक महीने का टाइम उसने जो मुझे डिप्रेशन के फेज़ में डाला, उसने जो मुझे एनजाइटी के उस रोलर कोस्टर राइड से भटकाना, लोग बच्चे जितने भी मुझसे बात करते हैं, अगर वो ये बोलते हैं ना कि दी सुसाइडल थॉट्स आ रहे हैं, ट्रस्ट मी बच्चों, वो लाइफ का एक ऐसा फेज़ था जिसमें मैंने भी सुसाइडल थॉट्स के बारे में सोचा और कहीं ना कहीं शायद अटेम्प्ट करने की भी कोशिश की, लेकिन लाइफ को अगर आपको मंजूर नहीं है तो वो नहीं होगा। उस पर्टिकुलर टाइम पे जब कोई मेरे साथ नहीं था, कोई साथ देने वाला नहीं था, जब आपने graduation ज्वाइन किया तब भी ऐसा ही लग रहा था कि यार हर टाइम पे मतलब लाइफ एक ऐसे डायरेक्शन में चलती गई ना जहाँ से failure का स्टार्ट हुआ और उसके बाद से साल दो साल बीतते तो जा रहे थे लेकिन कहीं भी success का एक भी रास्ता नज़र नहीं आ रहा था। ऐसा लग रहा था कि जो भी ट्राई कर रहे हो, जो भी ट्राई कर रहे हो, जो भी ट्राई करना चाहते हो, हर तरफ से सिर्फ failure मिलता जा रहा है, कोई सपोर्ट में नहीं खड़ा, सिर्फ अकेले खड़े हैं। लड़की होने का सीन तो सबने मतलब एक एक मम्मी पापा अगर किसी लड़की को एक ड्रॉप दिलाते हैं ना, ट्रस्ट मी वो बहुत कुछ लेकर जाता है, बहुत कुछ लेकर जाता है। आपके पीछे आपको ये सुनने को मिलता है, आप भी सुन रहे होते हैं और आपके पेरेंट्स भी यही सुन रहे होते हैं कि यार ये तो लड़की है, लड़की आई तो बिगड़ जाएगी, इसको तो graduation करवा देना सही है, क्या मतलब है इसको डॉक्टर बना के, अल्टीमेटली तो इसकी शादी ही होनी है। तो स्पेसिफिकली लड़कियों के लिए मेरी लाइफ में ये सबसे बड़ी बड़ी सीख है कि अगर तुम्हारे मम्मी पापा अगर तुमको एक भी ड्रॉप दिला रहे ना बच्चों, तो she has he has done the best possible thing जो वो आपकी ज़िंदगी में कर सकते हैं। मैंने सुना है अपने मम्मी पापा को टूटते हुए, देखते हुए, शायद मेरी पढ़ाई को प्रायोरिटी पे रख के ये ना देखते हुए कि लोग क्या कह रहे हैं, उस पर्टिकुलर टाइम पे भी एक बार खुद के साथ failure फील हुआ। ऐसा फील हुआ कि मैं अपने मम्मी पापा के लिए बोझ बन गई हूँ, किसी की भी एक्सपेक्टेशंस पूरी नहीं कर पा रही हूँ। शायद हर पर्टिकुलर टाइम पे ना लाइफ failure पे failure ही दिखाती जा रही है। आप graduation ज्वाइन कर रहे हो, वहाँ failure, आपने NEET के लिए ड्रॉप लिया, कोचिंग किया, वहाँ failure. इवन ऐसा ही नहीं था, I was a very good student at the mock test. Even मेरे टीचर्स को आज भी उनको जब बात होती है वो यही बोलते हैं, उन्होंने लास्ट टाइम पे मुझे यही सजेस्ट किया था कि Kajal सिर्फ ध्यान कर, सिर्फ ध्यान, you will do a very good in your examination, you just need to do meditation because you have done enough. अगर तू नर्वस हो जाती है तो सारा का सारा गेम बिगाड़ सकती है, सारा का सारा एग्जाम तेरे हाथ से निकल सकता है, और वही हुआ। और आज भी मैं जितने बच्चों से देखती हूँ कि एग्जाम जितना डिफिकल्ट नहीं होता, जितनी हमारी प्रेपरेशन होती भी है, पर फिर भी वो एग्जाम का नर्वसनेस हमारे साथ हमारा पूरा का पूरा पेपर लेके चला जाता है। शायद हम 10 नंबर, 20 नंबर, 50 नंबर की गलतियां तो ऐसे कर देते हैं जैसे पता नहीं कि हमने पढ़ा ही नहीं था। एग्जाम हॉल से बाहर निकलने के बाद समझ में आता है कि यार करके तो ये चीज़ भी रखा था, ये भी पढ़ के गई थी, लेकिन एक नर्वसनेस आपका एक साल, आपका एक ड्रॉप और आपकी बहुत सारी चीज़ें कॉज कर सकती है बच्चों। तो अब हम आते हैं फाइनली जब आपको मेडिकल कॉलेज मिलता है, आप मेडिकल कॉलेज में फर्स्ट डे आते हो, काफ़ी अब घर पे जब हम रहते हैं ना तो मम्मी पापा के बिल्कुल अपने मतलब परी होती है लड़कियां और बिल्कुल सब कुछ अच्छे से आते हैं, लेकिन जैसे ही आप मेडिकल कॉलेज के फर्स्ट डे में घुसते हो, जैसे ही आपका पहला दिन होता है, और मैं और मेरी फ्रेंड सिर्फ दो ही लोग थे जो उस पर्टिकुलर मेडिकल कॉलेज में उस हॉस्टल में थे, और हमारे सामने थे 47 सीनियर्स। हमको बुलाया गया, हमको शाम में ये बोला गया कि you have to come down to give your introduction. हम इंट्रो देने गए, लेकिन वहाँ पे कभी ऐसा नहीं हुआ आज तक मेरी लाइफ में कि किसी ने मुझसे ऐसा बोला हो कि ये ऐसे नहीं ऐसे कर। उस पर्टिकुलर टाइम पे जब हमसे इंट्रो मांगा गया तो मैंने खुशी खुशी सोचा कि शायद इनको मेरा इंट्रो अच्छा लगेगा। मैंने वो इंट्रो इंग्लिश में देना शुरू कर दिया और बार बार एक बार रोका गया कि नहीं हिंदी में बोलो, फिर दोबारा रोका गया, तीन बार रोका गया, दस बार रोका गया, लेकिन समझ ही नहीं आ रहा था कि बोलना क्या है, कहाँ अटक रही हूँ, गलती कहाँ कर रही हूँ। फिर ग्यारहवें बार में ऐसा हुआ कि मैं वहाँ पे खड़े खड़े रोने लगी, क्योंकि शायद मेरे को समझ नहीं आ रहा था कि यार इंट्रो तो सही दे रही हूँ लेकिन फिर भी गलत हो रहा है। उस पर्टिकुलर डे पे मेरे को इतना लोनली फील हुआ हॉस्टल में, इतना वो फील हुआ कि जब भी कभी ऐसा हुआ कि कोई सीनियर बुलाता था तो मन में डर रहता था कि पक्का कुछ ना कुछ होगा, पक्का कुछ ना कुछ मैंने गलती कर दी होगी, पक्का कुछ ना कुछ ऐसा होगा कि मुझे डांट पड़ जाएगी, या एक पर्टिकुलर ड्रेसिंग सेंस होता है कि आपको ऐसे ही पहनना है, ऐसे ही जाना है, you have to remain in a particular cloth, तो कहीं मैंने ये गलती तो नहीं कर दी, कहीं ऐसा गलती तो नहीं कर दिया। फिर उसके बाद थोड़ा थोड़ा करके टाइम बीता, आपके साथ ऐसा हुआ कि आपको सीनियर्स बुलाते हैं, you have to give your introduction. Introduction में सिर्फ ऐसा ही नहीं होता कि आपको कुछ बोल के बताना होता है, आपको कोई भी पर्टिकुलर एक्टिविटी जो आपको पसंद है वो आपको करवाया जाता है। शुरू शुरू में तो ऐसा हुआ कि शायद मैं भी उसके लिए ओपन नहीं थी, मैं किसी के सामने कुछ भी एक्टिविटी करने के लिए रेडी नहीं थी, लेकिन बाद में फिर ऐसा हुआ कि धीरे धीरे करके उन्होंने समझाया, उन्होंने ये चीज़ बोला कि एक बार करके देख, अगर तुझे अच्छा नहीं लगेगा, अगर तू कंफर्टेबल फील नहीं कर रही है तो तू इसको यही रोक सकती है। एंड फाइनली वही हुआ कि एक बार दो बार धीरे धीरे करके उनके साथ अच्छी चलती गई जर्नी, अच्छा बनता गया। एंड फाइनली एक पर्टिकुलर टाइम के बाद जब फ्रेशर्स में बोलने का मौका मिला तो उस पर्टिकुलर दिन वो सारे ही मेमोरीज याद करके सिर्फ रोना आ रहा था। मुझे सबसे पहले तो it's a very big thank you to Josh Talk कि आपने मुझे बुलाया। It you got give me a chance to come here and to tell you my story. और हर बच्चे को जो NEET की प्रेपरेशन, किसी की भी प्रेपरेशन कर रहे हैं, मेरे को सिर्फ एक एडवाइस देना है बच्चों कि जब ऐसा लगे ना कि तेरे हाथ में कुछ भी नहीं है, जब ऐसा लगे कि हर एफर्ट्स करने के बाद भी तू शायद हार रहा है या फेल हो रहा है, तो बस दो चीज़ें तुझे ध्यान रखनी है। सबसे पहला ये कि अगर एफर्ट्स करने के बाद भी कोई चीज़ नहीं मिलती ना बेटा, तो वो तेरे हिसाब से नहीं हो रहा, फिर वो जो प्लान चल रहा है, वो जो एक्शन हो रहा है, वो ऊपर वाले के हिसाब से हो रहा है। एंड ट्रस्ट मी, तू बहुत सेफ है और बहुत सिक्योर है, वो तुझे कभी भी गिरने नहीं देगा। और दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़ ये कि जब दुनिया तेरा साथ नहीं दे, जब शायद कोई तेरा साथ नहीं दे, तब भी बस एक चीज़ याद रखना कि खुद का साथ नहीं छोड़ना। आसान होता है कि जब सब मेरा साथ छोड़े तब भी मैं भी अपना साथ छोड़ दूँ, पर मुश्किल होता है कि मुश्किल टाइम में भी खुद को ये समझाना कि यार तूने किया तो, मुश्किल टाइम में भी खुद को ये बोल पाना कि जितना तुझसे हुआ तूने अपना बेस्ट किया, अगर आज ये नहीं हुआ तो क्या फ़र्क पड़ता है, कल इससे बेटर कुछ होगा। अगर तुमने ये समझाना अपनी ज़िंदगी में सीख लिया ना, तो ट्रस्ट मी दुनिया का कोई भी एग्ज़ाम, संसार का कोई भी एग्ज़ाम ऐसा नहीं होगा जो तू क्वालिफाई नहीं कर पाएगा। I hope this story brings a smile on your face. Thank you.